पहला क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, क्वेश्चन नंबर वन कहता है सॉल्व द फॉलोइंग, इसको सॉल्व करना है। याद रहे बड़े आराम से सॉल्व कीजिए। Four is to one by three, चार तेरह बारह, एक तेरह, थर्टीन बाई थ्री, पांच दूना दस, चार चौदह, फोर्टीन बाई फाइव, और ये डिवीजन लगा है तो तीन दूना छह और एक सात, सेवन बाई थ्री, लेकिन इसको रिवर्स कर दीजिए थ्री बाई सेवन। दोस्तों पेशेंस रखना, थ्री से थ्री गया, सेवन से ये टू टाइम्स गया, बोलो मगर प्यार से, तो ये ट्वेंटी सिक्स बाई फाइव आ गया। ये समाज इसे five is to one by five बोलता है। तो पहले का आंसर आपके सामने है five is to one by five. प्यार से पढ़िए, हर चीज को धीरे-धीरे सीखिए, सफलता जरूर मिलेगी। दोस्तों अब हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर दो। माना जाता है कि इस सेट में शायद तीन ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन हैं, बहुत अच्छे से समझेंगे इसको, एज ए कॉन्सेप्ट लिखेंगे। और ये कॉन्सेप्ट होता है, हमने बहुत प्यार से यूट्यूब में ट्रिग्नोमेट्री अलजेब्रा एसएससी वाला पढ़ाया हुआ है, हाथ जोड़ के बता रहे एसएससी वाला अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री जो बच्चे सीबीटी टू की तैयारी कर रहे हैं वो पढ़ना, ग्रुप डी वाले कोई नहीं जरूरत है, जो पहले प्रीवियस ईयर है वही पढ़ लो, बहुत है। पर कौन एनटीपीसी सीबीटी टू वाले, समझ गए। कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट क्या होता है, A sine theta plus B cos theta बराबर एम। यहां प्लस लगा है तो यहां माइनस, साइन कॉस वाले में यहां प्लस तो माइनस, ये बी इसमें आ जाएगा और ये ए यहां आ जाएगा बराबर एम। तो जब इनके वर्गों का योग करके सब सॉल्व करते हैं तो रिजल्ट आता है A square plus B square बराबर M square plus N square. SSC की सही से कोई किताब लगाओगे तो ये क्वेश्चन कम से कम तीस बार सेम पैटर्न का क्वेश्चन मिलेगा, तीस बार। अब देखो जहां थोड़ा खतरा होता है चीजों को समझना, पांच बारह पांच बारह, अब कह दो सर यहां इंटरचेंज नहीं है, देखो ये वाला पांच अब कॉस के साथ पहुंच गया, ये वाला बारह कॉस के साथ था तो साइन के साथ, और प्लस की जगह माइनस, तो आगे पीछे कर सकते हो क्योंकि होल स्क्वायर में कोनो फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब इसका जो आंसर आएगा बच्चा क्वेश्चन नंबर दो का, five square twelve square is equal to thirteen square plus x square.
बच्चा बच्चा जानता है कि 5 का 25 होता है, 12 का 144, ये 169 के बराबर, यानी x बराबर 0 आएगा। तो इसका आंसर बच्चा शून्य हो जाएगा। बोलो मगर प्यार से, इस सेट में शायद 3 से 4 ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन है, याद रहे सारे चैप्टर अच्छे से पढ़ना, किस चैप्टर से कितनी बार क्या आ जाए कोई नहीं जानता। प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 2 के अपार सफलता के बाद क्वेश्चन नंबर 3 क्या कहता है, यदि 10 पेंसिल और 12 पेन का क्रय मूल्य 150 है, 10 पेंसिल 12 पेन का जो मूल है वो 150 है, तो हमसे कहता है 30 पेंसिल 36 पेन का मूल्य क्या होगा। देखो ये एक ऑब्जर्वेशन क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन को देखकर भी आंसर बता सकते थे कि इसका ये 3 टाइम्स, इसका ये 3 टाइम्स, इसका ये भी 3 टाइम्स होगा। हमने इसलिए लिखा जिससे आप समझ जाएं। तो I hope ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर 4 फिर से आ गया ट्रिग्नोमेट्री का, इसीलिए बोल रहा हूं। अब जैसे हमने अभी हाल ही में आपसे कहा था कि साइन 15, टेन 15, कॉट 15, ये सब वैल्यू याद करो, हमने कई सेट में लिखवा भी दिया है, तो इन्हें तैयार कीजिए। फिर भी हम यहां लिख देते हैं कि देखो साइन 15 की जो वैल्यू होती है वो root three minus one upon two root two होती है। कॉस 15 की जो वैल्यू होती है वो root three plus one upon two root two होती है। जब हम बात करते हैं किसकी, टेन पंद्रह की, तो कोई इसकी दो वैल्यू होती है, एक होती है root three minus one upon root three plus one, और एक जो हमें इन क्वेश्चनों में यूज करना होता है वो टू माइनस रूट थ्री वाला। सेम ऐसे ही कॉट 15 की और याद कर लो, ये टू प्लस रूट थ्री होता है और इसका रेसिप्रोकल। अब एक बात को समझो, इन्हीं के कॉम्प्लीमेंट, जैसे टेन पंद्रह का पूरक तो कॉट 75 होता है, 75 होता है, कॉट 15 का पूरक तो टेन सेवेंटी फाइव होता है, तो इस पे भी ध्यान देना चाहिए। बाकी जैसी आपकी श्रद्धा। जब यहां क्वेश्चन में आते हैं तो ये टेन पंद्रह लिखा है, कॉट 75, समाज इसी को टेन पंद्रह भी कहता है।
यहां टेन सेवेंटी फाइव समाज इसी को कॉट पंद्रह भी कहता है, क्योंकि एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री पूरक होते हैं। मासूम से दोस्तों, तो आप देखो ये हो गया टेन स्क्वायर पंद्रह degree plus cot square पंद्रह डिग्री। एक चीज समझो, डरना नहीं सीखना है। इसकी वैल्यू टू माइनस रूट थ्री दी गई है तो यही रख दो और इसका होल स्क्वायर। सेम चीज बगल वाले का आपको मालूम होना चाहिए, सीधे वैसे तो याद ही होना चाहिए, कुछ पेपर में दिया ही नहीं होगा, ये भी समझो। तो कॉट पंद्रह टू प्लस रूट थ्री, यहां पर भी आपने एक प्रॉपर्टी हमने पचासों बार यूट्यूब में बताई है और ज्यादा हो सकता है सौ बार के ऊपर बताई हो। क्या ए प्लस बी का whole square A minus B का होल स्क्वायर, जो कि टू टाइम्स होता है A square plus B square. Youth competition की किताब जो हमने पढ़ाई हुई है उसका रिवीजन जरूर करना, जैसे हमने पढ़ाया, क्योंकि हमने थ्योरी पढ़ाई है। बाकी जैसी श्रद्धा, जिस दिन जिस सिलेक्शन होगा उस दिन मेरी याद आएगी, पढ़ाया था सर ने, ऐसा कहोगे। तो ये चीज आगे पीछे लिखा हो कोई दिक्कत नहीं। तो टू टाइम्स दो का स्क्वायर चार, रूट थ्री का स्क्वायर तीन, चार तीन सात दूनी चौदह, यानी fourteen is the right answer. चौदह इसका सही उत्तर है। बोलो हाँ। दोस्तों अच्छे से सीखिए और चीजों को जानिए, ठीक है। एक मासूम सा बच्चा कह रहा है कि प्रभु देवता कि सर साढ़े चार सौ गलत आंसर है। अब इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, the cost price of ten pencil and twelve pen one fifty, then what will be the cost price of thirty pen. Thirty pencil ही है ना पहले, थर्टी सिक्स पेन कैसे गलत है? दस का तीन गुना तीस होता है, ये भी तीन गुना। अब बाकी हो सकता है मैं गलत हूं भाई, अब मैं क्या कहूं, मासूम सा बच्चा है, कैसे बताऊं। हो सकता है मजाक ही कर रहे हो, टाइम पास कर रहे हो। आजकल टाइम पास भी तो बहुत दुनिया करती है। तीसरा ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन, मैं इसीलिए कह रहा हूं कि सारे टॉपिक पढ़ना। क्वेश्चन नंबर पांच, इसीलिए कई बार बोला है, कोई टॉपिक छोड़ना नहीं, उसको पढ़ना ही है। देखो आज ही हमने इसका फंडा बताया इसी क्वेश्चन का, और सेम फिर से आ गया। सर ये कब बता दिया आपने, वाई दिस कोलावरी? हमने यही तो बताया कि A sine theta B cos theta बराबर अगर एम के है तो प्लस की जगह माइनस, ये इंटरचेंज होना चाहिए। अब मान लो ये पोर्शन पहले लिख दे या बाद में, उससे मतलब नहीं है, इंटरचेंज होना चाहिए, बस ये ध्यान रखो। तो ये रिजल्ट होता है, कैसे आता है? इनके वर्गों का योग करके आता है। वो बात की बात है, याद करो, क्योंकि तीस चालीस क्वेश्चन इस समाज में है और इस पेपर में दो बार आ गया।
अब जब इस क्वेश्चन को देखा और गलती से याद आ गई किसकी, Prakash sir कानपुर वाले की, तो आसान है और क्या, जब मेरी याद आ रही है तो क्वेश्चन भी याद आएगा। ये वन है, ये वन है, इसके साथ भी वन है, इसके साथ इंटरचेंज में कोई फर्क ही नहीं पड़ता, प्लस से माइनस, तो वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, रूट सेवन का स्क्वायर सात, दो का स्क्वायर चार प्लस एक्स स्क्वायर, दो माइनस सात बटा चार, एक बटा चार, भाई चार दूना आठ में से सात गया एक बटा चार, तो एक्स बराबर एक बटा दो, यही इसका आंसर है। तो चीजों को अच्छे से सीखेंगे सिलेक्शन हो जाएगा। समझ गए कि नहीं? देखिए कुछ बच्चे कह रहे हैं मेथड भूल जाते हैं, रिवीजन काहे के लिए होता है, तीन साल से एग्जाम अभी तक सही से नहीं हुए, ठीक है, अभी तक तुम मेथड भूल ही रहे हो, कैसे चलेगा? आए कैसे चलेगा? रिवीजन नोट्स बनाइए। अरे आपके टीचर ने भी पढ़ा होगा तो मेहनत से कई बार पढ़ा होगा, तभी तो इतने प्यार से पढ़ाता है। विचार कीजिए, एक चीज समझो, ये बीस है, अब यही ये ब्रेक भी हो रहा है, आपको नहीं दिख रहा पर हो रहा है। कैसे? पांच चौका बीस, पहले बोलो हाँ, पांच चौका बीस होता है। यहां एक बार चेक कर लो हिट एंड ट्रायल में, पांच का स्क्वायर पच्चीस, चार का सोलह, इकतालीस भी हो गया। तो बस इसका प्यार से एलसीएम ले लो, ऊपर आएगा x plus y, x y, x plus y पांच और चार तो योग नौ, नीचे बीस, नौ बटा बीस इसका आंसर। क्वेश्चन रिपीट हुआ है, शायद ये इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस वाले सेट में भी ये क्वेश्चन था, SHIFT 1 में। चले इस क्वेश्चन को समझेंगे बढ़िया से, बढ़िया से, टफ नहीं है, बढ़िया से अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, डिस्काउंट वाला है। एक आदमी क्रय मूल्य से चार परसेंट हानि पर फूल बेचता है, फ्लावर, फ्लावर सब फ्लावर, आजकल तो फ्लावर फ्लावर बोलते रहते हैं लोग। तो चार परसेंट हानि पर बेचता है, इसका मतलब मान लो सौ रुपया का कोई चीज है और आपको कह रहा भैया हम तो लॉस में बेच रहे हैं, कि सौ की चीज हम छियानवे रुपए में बेच रहे हैं, समाज सेवा कर रहे हैं भाई, नहीं समझे। जैसे कभी-कभी क्या होता है कि सब्जी वाले के पास जाओ रात में, रात में कहता भैया हम तो सौ रुपया किलो लाए थे, अब तो सब खत्म ही हो गया है, लो अब हम आपको छियान चार परसेंट हानि छियानवे में दे रहे हैं, काहे को हम घर लेके जाए, थोड़ा सस्ते में बेच दे रहे हैं। लेकिन परंतु 25 ग्राम के बाट के स्थान पर 20 ग्राम बाट का इस्तेमाल करता है। तो यहाँ तो उसने क्या किया, 4% डिस्काउंट दिया और इधर साइड में खेला कर दिया। क्या खेला किया कि तुम कह रहे हो भैया 25 ग्राम दे दो, तो तुमने तो पैसा 25 ग्राम का दिया। हम कहे अच्छा रात में आयो अंधेरे में तो हमने तुम्हें थमा दिया 20 ग्राम। तो सीधी सी बात, उसके बाद हमें लाभ ही होना है, और ये बहुत होता है। ठीक है, हर बंदा अपने आप को होशियार समझता है, होता नहीं। 25 से ये गया कितनी बार, 4 बार, मालूम चला 80 की चीज 96 में चिपका दी, तो हो गया प्रॉफिट। अब चाहो 16 से काट लो, 5 की चीज 6 में, दोनों का अंतर एक बटा पांच गुणा हंड्रेड, बीस परसेंट का क्या हो गया, खेला, यानी लाभ हो गया। किसे, सब्जी वाले को। चिल्ला रहा था हानि हानि, और उसने क्या कर दिया, लाभ ले लिया। देखो कैसे, मैं बिल्कुल बता दूँ आपको आज, बिल्कुल कड़वा सत्य बता दूँ। आलू खरीदने जाओ तुम, सिर्फ आलू खरीदने, 5 किलो आलू लेके आना, तो आलू वाला अब तो डिजिटल वाला भी लगाने लग गया है, तब भी खेल जाता है, ठीक है। और बाकी फिर जाना कहीं दूसरी जगह तौलाना, खुद ही समझ में आ जाएगा। वो हल्का सा 2 4 10 ग्राम नहीं है, 50 ग्राम तक के खेला हो जाता है 5 किलो आलू में। समझ गए? नहीं समझे तो कोनो बात है नहीं। और जो ऐसे करके तौल रहे हैं वो तो खेलेंगे खेलेंगे। देखो, एक आदमी क्रय मूल्य से 4% हानि पर फूल बेचता है, इसमें भी खेला होता है। भाई 100 रुपया का फूल था, सड़ जाएगा फूल, भैया हम 4% हानि में फूल बेच रहे हैं, आधे दाम में भी बेच जाते हैं लोग, जो बात हकीकत है। तो 100 रुपए की चीज 96 में, परंतु, परंतु 25 ग्राम बाट के स्थान पर 20 ग्राम, यानी तुमने कहा भैया 25 ग्राम फूल दे दो, हम क्या दे रहे हैं, 20 ग्राम दे रहे हैं, बस कमा लिया। अब, अब वो नहीं समझो तो कोनो बात ही नहीं, फिर नहीं समझ में आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 के बाद क्वेश्चन नंबर 8, सभी लोग पढ़ाई पर फोकस कीजिए, अच्छे क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 8, बाकी चर्चाएँ बाद में करते रहेंगे। एक आयत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात टू इज टू वन। एक आयत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात, लंबाई टू इज टू वन यानी टू एक्स और एक्स है। आयत के परिमाप और क्षेत्रफल के संख्यात्मक मान 3 और 4 है। यहां खेला होगा, अभी समझो, संख्यात्मक मान बोला गया।
किसके? पहला परिमाप शब्द बोला गया, परिमाप सम ऑफ ऑल साइड यानी सिक्स एक्स, और क्षेत्रफल क्या होगा? टू एक्स इंटू एक्स यानी टू एक्स स्क्वायर बराबर थ्री बाई फोर। बोलो हाँ, बराबर थ्री बाई फोर। दोस्तों समझ गए ना, ऐसे ऐसे काट लियो, एक्स बराबर चार आ गया। हमसे कहता है आयत की लंबाई क्या होगी? चार दूना आठ, चार दूना आठ हो गया। आपको मैंने पचासों बार क्या कम से कम आपको बता रहे हैं। अच्छा इंग्लिश में पूरा क्वेश्चन नहीं दिख रहा, अब दिख रहा है ना? आपको बता दें पचासों बार नहीं, कम से कम पांच सौ बार हमने कहा होगा, कई वीडियो स्पेशली बनाए होंगे कि भैया यूथ कंपटीशन का मेंसुरेशन जैसा मैंने पढ़ाया है मेरे से एक बार पढ़ लोगे यूट्यूब में। और ये भी बता दे लाखों लोगों ने मेरी बात मानी है, जाकर व्यूज देखो जाके, अगर आपको व्यूज ही देखना है कि टीचर के व्यूज क्या है, ठीक है, लाखों लोगों ने पढ़ा है। और अच्छे से देखना है तो कमेंट ही पढ़ लेना, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि थ्योरी बताइए कि जैसी आपकी श्रद्धा बताएंगे तो आपको हर बार हम ये बात, ठीक है, सुनना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर this one कहता है एक संख्या के तीन परसेंट और दूसरी संख्या के दो परसेंट का योग। अब बच्चा यहां क्या चाहता है, इस क्वेश्चन चाहता है बच्चा तुरंत शॉर्टकट दे दो सर, शॉर्टकट दे दो। अरे भैया एक लाइन का वैसे भी होना है, अब यहां कौन सा शॉर्टकट दे। कोई संख्या मानो एक्स, उसका तीन परसेंट, देखना अभी एक ही लाइन में होगा, दूसरी संख्या वाई उसका दो परसेंट का योग पहली संख्या के तीन परसेंट एक्स के तीन परसेंट, दूसरी संख्या वाई के पांच परसेंट के योग का तीन बटा चार है। बस यही लाइन है, बस हो गया। अब क्या यही लाइन है, अब इसको सॉल्व करना है। देखो कैसे सॉल्व करना है वो समझो। मोटा मोटा चार त्याए बारह, तीन त्रिका नौ, बारह में से नौ गया, बारह में से नौ गया, ये समास तीन कहेगा तो यानी थ्री एक्स लिख दो। और क्या, चार दूना आठ, पांच त्याए पंद्रह, पंद्रह में से आठ गया, पंद्रह में से आठ गया, सात आएगा। तो ये समाज कहेगा x upon y seven by three. अब कह दो बिल्कुल ही शॉर्ट कर दो तो कहां से, देखो कुछ क्वेश्चन में लिखने से ही आपके आंसर आएंगे, बाकी जैसी आपकी श्रद्धा। अच्छा क्वेश्चन नंबर ये नाइन था, एक्चुअल में आज नंबरिंग करना भूल गए, ठीक है, मेहनत करते मेरे भाई, मेहनत, क्योंकि बाइलिंगुअल है। आप खुद ही देखिए जो किताब आती है प्लेटफॉर्म की वो हिंदी में आती है, बाकी आप समझदार हैं, ये मेहनत है।
अलग-अलग किताबों का खेला करके। कहता है A is to B is to C, यदि ए बराबर टू बाई थ्री बी बराबर इतना, तो आंसर क्या होगा। अच्छा ये क्वेश्चन नंबर 10 है, समझो। तो एक चीज समझना, अच्छा कोई बच्चा ये ना सोचना कि मतलब ये क्वेश्चन नंबर 10 सर को कैसे याद है। एक्चुअली में स्लाइड में यहाँ नंबरिंग होती है इधर, तो यहाँ 11 नंबर चल रहा है इसलिए क्वेश्चन नंबर 10 है। हाँ ये ना सोचना Prakash sir, आपको दिख भी रहा होगा यहाँ नंबरिंग कि इतने बड़े ज्ञाता नंबरिंग तक की याद रखे हुए हैं तो कौन सा नंबर है, ये मत सोचना, ठीक है। हाँ कल को तुम ये कह दो देवताओं समझो, ए के सामने 2 है, बी के सामने 3 है, तो टू इज टू थ्री आएगा। बी के सामने 1 है, सी के सामने 3 है, तो वन इज टू थ्री आएगा। मासूम से दोस्तों ये दो एक कम दो ऐसे और ऐसे, तो दो एक कम दो हो गया, तीन एक कम तीन हो गया और तीन त्रिका नौ हो गया, यानी two is to three is to nine is the right answer. ठोको लाइक, बोलो हाँ, प्यार से पढ़िए, हर चीज पढ़िए, धीरे धीरे सीखिए। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 आपके स्क्रीन के सामने। एक चीज समझना, क्वेश्चन बहुत आसान है, बस समझना। ऐसे क्वेश्चनों में बच्चा घबरा जाता है, शॉर्टकट ही बताएंगे। एक चीज समझो, मैंने आपको बहुत अच्छे से लिखवाया था, यूथ में लिखवाया था, शायद इसका हमने शॉर्टकट ना भी बताया हो यूथ में, तो आज हम बता दे रहे। समझो, जब भी कोई ट्रेन किसी मैन पोल फ्लैग ट्री को क्रॉस करती है, मैन फ्लैग ट्री पोल को क्रॉस करती है, तो अपनी ही लेंथ को क्रॉस करती है बस। और यहां पर क्या है कि एक ही रेलगाड़ी है, पहले बात को समझो, एक ही रेलगाड़ी है और दो व्यक्तियों को क्रॉस कर रही है। एक को क्रॉस करने में 10 सेकंड लगता है, दूसरे को 8 सेकंड। तो जो ट्रेन व्यक्तियों को क्रॉस कर रहा है तो अपनी ही तो लेंथ को क्रॉस कर रहा है, यानी दोनों केस में डिस्टेंस बराबर होगी। नहीं समझे, मैं ट्रेन हूं और चींटी क्रॉस कर रहा हूं, सीधी सी बात है, और चींटी को क्रॉस, भाई ट्रेन बड़ी होती है और चींटी छोटी होती है, रेलगाड़ी बड़ी आदमी छोटा, ये समझ लो। तो चींटी क्रॉस करो तो मैं अपनी ही लेंथ को क्रॉस कर रहा हूं, बस ये है। समझ गए कि नहीं समझे, बाकी स्वयं जिम्मेदार। तो दोनों केस में लेंथ बराबर होगी, किसकी, ट्रेन की, तो डिस्टेंस बराबर होगी।
और डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इनटू टाइम। बोलो हाँ। अब समझेंगे, पहली रेलगाड़ी पहले व्यक्ति को 10 सेकंड में और दूसरे व्यक्ति को 8 सेकंड में क्रॉस करती है। अभी समझना, और जो क्रमशः 4 मीटर पर सेकंड 10 मीटर की चाल से विपरीत दिशाओं में आ रहे थे, तो जो व्यक्ति है वो विपरीत दिशा में आ रहे हैं, towards each other, towards each other, यानी स्पीड भी ऐड होगी। क्या ऐड होगी? स्पीड। माना ट्रेन की स्पीड एक्स है, तो पहले व्यक्ति को क्रॉस किया तो 4, मतलब पहले दोनों की स्पीड जुड़ गई, स्पीड इंटू टाइम। दूसरे को क्रॉस किया तो एक्स प्लस 10, बस एक लाइन का क्वेश्चन खेल लो मेरे भाई, आठ एक्स दस एक्स टू एक्स, ई चालीस ई अस्सी तो चालीस ही, तो एक्स बराबर 20, सब मीटर पर सेकंड में है तो यह मीटर पर सेकंड। कैसा लगा? बोलो बोलो, टेल टेल। तो प्यार से पढ़ोगे तभी आगे बढ़ोगे। ठोको लाइक, और क्या ठोको। 11 के बाद 12 नंबर, बहुत पढ़ाया हमने, आर एस अग्रवाल में भी अलग से पॉलीगॉन पढ़ाया हुआ है। कहते हैं एक सम बहुभुज का बहिष्कोण 72 है तो उसका अंतःकोण क्या होगा। और देखो ऊपर क्या करा है, the external angle of rect, rectangle, rectangle polygon, नहीं गलत है, रेगुलर पॉलीगॉन, ठीक है। रे, वो कभी-कभी हिंदी इंग्लिश में मिस्टेक कर देते हैं लोग, ठीक है। ये रेगुलर वर्ड होता है, रेगुलर मतलब होता है सम बहुभुज, यानी सारी की सारी भुजाएँ बराबर है। बहुत अलग-अलग पढ़ाया हुआ है, हमेशा याद रखना अंतःकोण बाह्य कोण का सम 180 होता है, इंटरनल एंड एक्सटर्नल का जो सम होगा वो 180 होता है, राइट। और गाइस बहिष्कोण यानी एक्सटर्नल 72 है, you know that internal 108, the sum of is equal to 180। Now come to the question number 13, 13 number. देखो अब ये क्वेश्चन तो आसान है रेशियो का, पर पेपर में आपको बता दें, पेपर में 50% लोगों ने ये क्वेश्चन गलत कर दिया होगा। इन जनरल जब भी हम पढ़ते हैं क्वेश्चन तो बॉयज एंड गर्ल्स निकलता है। क्या कॉलेज में नहीं आपको पूछा गया कॉलेज में क्या, तुम्हारे कॉलेज में लड़का और लड़कियाँ कितनी है, लड़कियाँ और लड़का नहीं बोलते, तो बॉयज एंड गर्ल्स माइंड में फिक्स्ड होता है। तो यहाँ देखो खेल गया, एक क्लास में 60 छात्र हैं, उनमें से लड़कियों और लड़कों की संख्या फाइव इज टू सेवन है। मतलब पहले गर्ल्स बोला गया है फिर बॉयज बोला गया, जल्दबाजी मत करना इन क्वेश्चनों में। तो फाइव इज टू सेवन, और कहता 5 लड़के कक्षा से निकाल दिए जाए शैतान शैतान होंगे, निकाल दिया टीचर ने भाई, और क्या, जाओ भैया। तो ये सात पांच बारह, बारह बराबर साठ के, यानी पांच गुना, बालक हैं पैंतीस, बालिका हैं तीस, ए, पच्चीस। और कह रहा पांच लड़कों को निकाल दो, अभी देखो पांच लड़के निकाल दिए तो ये क्या आ गया, तीस आ गया, बालिका पच्चीस। अभी भी समझो, अभी भी खेल गया, ये गर्ल्स एंड बॉयज है, और यहां खेल गया क्या, इसीलिए कहा पचास परसेंट लोगों ने गलत कर दिया। लड़कों और लड़कियों का अनुपात चाहिए, ये बोल गया, मतलब बालक और बालिकाओं का रेशियो चाहिए छह और पांच, तो six is to five answer. और लोगों ने जल्दबाजी में फाइव इज टू सिक्स मार दिया होगा, तो बालक और बालिकाओं का अनुपात होगा सिक्स इज टू फाइव। इसीलिए मैंने कॉन्फिडेंस से बोला, क्या बोला, क्या बोला, पचास परसेंट लोगों ने इस क्वेश्चन को गलत कर दिया होगा। तो प्यार से पढ़िए, मोहब्बत से सीखिए हर चीज को, ठीक है। अरे देवता, बालक कम हो रहा है, देखो एक, एक तुम्हारे सामने एक गणेश करके लड़का है, वो भी फाइव इज टू फाइव बोल दिया, क्यों बोल दिया हम जानते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर कौन सा, चौदह। समझे नहीं समझे, कब पेपर वाले बहुत दिमागी हैं। एक आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई से दो सेंटीमीटर अधिक है। सिंपल सा क्वेश्चन है, एक आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई से दो सेंटीमीटर अधिक है, यानी x प्लस टू, बोलो मगर प्यार से। यदि आयत का परिमाप बीस सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा? मासूम से दोस्तों, शांति से सबको जोड़ लो, चार एक्स प्लस चार आया बराबर बीस के, तो x बराबर चार के आया। देख लो आप खुद ही देख लो, आप इसमें कौन सा हवन कराएंगे हम। चार गया सोलह, चार से भाग तो ये, और ये हो गया चार तो छह और ये चार। हमसे कह रहा प्रभु एरिया बता दो, छह चौक चौबीस इसका आंसर आएगा, छह चौक चौबीस इसका आंसर आएगा। ठोको लाइक, बोलो हाँ। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर चौबीस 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 ट्वेंटी फोर। अब देखो ये क्वेश्चन, अब ये भी क्वेश्चन आपको बता दें, आपको बता दें एटलीस्ट बीस अस्सी परसेंट लोगों का सही होगा, बीस परसेंट ये क्वेश्चन गलत कर देंगे। सर काहे वही कहा कराते हैं, किसी संख्या का एक बटा आठ तो देखा, एक चौथाई को समझ नहीं पाए, वो हिंदी समझे कि तीन सौ के बराबर है, लियो गड़बड़ा जाएगा। <laughs> ऐसा होता है, आप मानो जल्दबाजी में यही सब होता है।
किसी संख्या के वन बाई एट के एक चौथाई मतलब one fourth is equal to three hundred, तो हमसे कहता है उस संख्या का वन बाई फाइव बता दो तो हम तुमका जाने। हमने कहा अच्छा ऐसी बात है तो बताइए। देखो वो संख्या इधर गुणा कर दो, तीन सौ गुणे आठ चौक बत्तीस, और एक, ये तो x की वैल्यू है, ये तो x की वैल्यू है, एक बटा पांच यानी पांच ऐसे कर दो, पांच से ये साठ बार में गया, कर लो गुणा, छह दूनी बारह, छत्तीस अठारह एक उन्नीस, उन्नीस सौ बीस answer. Nineteen twenty is the right answer of this question. Question number fifteen, ठोको लाइक बोलो हाँ, उन्नीस सौ बीस। प्यारे दोस्तों मैंने इतना पढ़ाया, इतना पढ़ाया, मैं इसीलिए कहता हूं कि आप मेंसुरेशन हमसे पढ़ो, वैसे तो सभी हमसे पढ़ो, पर यूथ की जो किताब में मेंसुरेशन हमने छोटे-छोटे फॉर्मूले लिखवा दिए, अगर पढ़ लोगे तो ये वाला क्वेश्चन बन जाता। सिर्फ बीस परसेंट बच्चे इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाए होंगे सही से, रेलवे वाले, और एसएससी का अगर तैयारी कर रहा तो वो तो कर ही लेगा। बढ़िया क्वेश्चन। आ, सोलह नंबर, हमने आपको अलग से बताया है कि अंतःवृत्त की त्रिज्या का फॉर्मूला जनरल वाला ये होता है, जाकर यूथ में देखना लिखवाया हुआ है, बताया हुआ था कि area of, area of triangle और सेमी पेरीमीटर, जिसे अर्ध परिमाप बोलते हैं। देखो इसमें क्या होता है, ज्यादातर राइट एंगल ट्रायंगल का आता है। चलो मैं लिखवाई देता हूं एक साथ फिर से, और क्या क्या करेंगे, एक साथ फिर से लिखवा देते हैं, समझो। इसमें क्वेश्चन किसके किसके बनते हैं, जैसे राइट एंगल ट्रायंगल, इसका भी क्वेश्चन बहुत आया हुआ है। तो इसके अंदर एक सर्कल बन गया, इस सर्कल को इन सर्कल अंतःवृत्त बोलते हैं। इसकी त्रिज्या क्या है, ये परपेंडिकुलर यानी लंब, आधार और कर्ण, परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेनस। तो अंतःवृत्त की त्रिज्या P plus B minus H by two होता है। तो ये समकोण का हो गया। फिर उसी में ये परिवृत्त का समकोण का बहुत आता है, ये कर्ण का आधा होता है यानी capital R H by two होता है। फिर पेपर में आता है क्या, इक्विलेटरल, ये समबाहु त्रिभुज है। तो समबाहु त्रिभुज की अंतःवृत्त की त्रिज्या क्या होती है, तो आर बराबर A upon two root three आता है। और इसके परिवृत्त की भी त्रिज्या आती है समबाहु त्रिभुज की, तो कैपिटल आर बराबर ए बाई रूट थ्री होता है। मतलब इतना तो हम याद कराते हैं, साथ में हम ये भी बताते हैं कि अगर समबाहु त्रिभुज के अंदर अगर कोई सर्कल बन जाए उसका एरिया सीधे, तो इसका area pi R sorry pi A square by twelve होता है। और समबाहु त्रिभुज के बाहर कोई सर्कल बन जाए, मतलब ये वाला, तो परिवृत्त वाला पाई ए स्क्वायर बाई तीन होता है। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अगर पेपर में आया, फिलहाल इस साल एनटीपीसी में आया हुआ है ये वाला, कि अंदर भी सर्कल बना बाहर भी सर्कल बना और जो पोर्शन बीच में बच रहा है इसका एरिया पूछा गया। तो जो बच्चे मुझसे पढ़े होंगे कर लेगा ना, बाकी तो सब स्वयं जिम्मेदार हैं। पाई ए स्क्वायर बाई फोर, ये होता है डिफरेंस वाला। और हमने हर बार लिखवाया है इनका जनरल फॉर्मूला, आर बराबर डेल्टा अपॉन एस। डेल्टा मतलब होता है एरिया ऑफ एनी ट्रायंगल, किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल, और एस मतलब सेमी पेरीमीटर, अर्ध परिमाप, और कैपिटल आर यानी परिवृत्त की त्रिज्या एबीसी अपॉन फोर डेल्टा, डेल्टा मतलब एरिया ऑफ एनी ट्रायंगल। तो ये सब चीजें हमने भर भर के लिखवाई हुई है, बोलो मगर प्यार से। एक बच्चा कह रहा है यूथ बुक पढ़ाओ, अरे एक साल पहले पढ़ा चुके, अब का दस बार पढ़ाए, कहाँ है, क्या चाहते हो? हद है, हद है। अब ये प्रैक्टिस नहीं कराएँगे तो भी आपको दिक्कत है। कौन सी दुनिया से हो, इसी दुनिया से हो कि कोनो और दुनिया से हो? पूरा का पूरा यूट्यूब में निःशुल्क पड़ा हुआ है, पर हम नहीं पढ़ेंगे। सब थ्योरी बताई हुई है, नोट्स बनाइए, अच्छे से पढ़िए, ठीक है। यदि चौसठ सेंटीमीटर परिमाप वाले एक त्रिभुज का अंतः त्रिज्या आठ है तो उसका क्षेत्रफल, तो फॉर्मूला जिसको याद है वही बादशाह। क्षेत्रफल चाहिए, त्रिज्या क्या है आठ है, परिमाप चौसठ है तो सेमी या अर्ध परिमाप होता है तो वो बत्तीस, तो बस इसका आंसर डेल्टा बराबर बत्तीस गुणे आठ, आठ दूनी सोलह हासिल एक, आठ त्रिका चौबीस, एक पच्चीस, दो सौ छप्पन आंसर। समझ गए कि नहीं समझ गए? बोलो हाँ सर समझ गए। क्वेश्चन नंबर सत्रह हो गया। चले भाई आगे बढ़ते हैं। कहता है ए का बीस परसेंट बी के पच्चीस परसेंट के बराबर है। देखिए ये क्वेश्चन भी बड़ा आसान है, सही से समझना। अठारह नंबर, ए का बीस परसेंट, बीस परसेंट एक बटा पांच होता है, बी का, अच्छा ऐसा कर लो, ए का बीस परसेंट लिख लो, हाँ, और बी के कितने पच्चीस परसेंट के बराबर, यही बोल रहा है, ऐसे लिख दो। मासूम से दोस्तों, पांच से ये चार बार में गया, पांच से ये पांच बार में, ए के सामने पांच, बी के सामने चार, यानी ए अपॉन बी पांच बटा चार है, बोलो हाँ। कहता बी के कितने प्रतिशत के बराबर है। अब देखो आगे कह रहा है ए का 28%, तो ए की वैल्यू अट-, 5 मान लो, 5 का 28%, बात को समझना। बी के कितना, तो बी 4 है, तो बी के एक्स परसेंट के बराबर ये चाहता है। अब जो बच्चा पढ़ रहा है वो बादशाह है, और क्या। आप कह रहा सर ये हैप्पी बर्थडे 4 से ये 7 बार, सात पना पैंतीस का है, परेशान हो रहा हो। 35% answer, 35% is the right answer of this question. अरे ठोको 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 लाइक। अच्छा ये क्वेश्चन नंबर 18 नहीं है, अब ये 17 है। एक्चुअल में क्या हुआ, एक पेज मेरा एक्स्ट्रा हो गया ये वाला, ठीक है कोई बात नहीं, 17 18, अब याद रखिएगा, अब दो दो का गैप है नंबरिंग में, ठीक है। 17 18। यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य 70 है और उसे बेचने पर 10% की हानि होती है, विक्रय मूल्य किस्मत वालों के सेट में आते हैं ऐसे क्वेश्चन। 70 का 90% बस, और उसमें भी आपको कुछ नहीं करना, परसेंटेज 2 0 खा गए, नौ सत्ते तिरसठ आंसर, ठोको लाइक नाइस नंबर। हमने कम से कम 100 बार इस समाज को बताया है कि ए डिवाइड बाय बी अगर कभी लिखना है तो ऐसे लिखना, ऐसे A into one by B. पहले बोलो हाँ कि सर हम ऐसे ही लिखेंगे। फर्जी क्वेश्चन 684 डिवीजन में 9 यानी 1 बाई 9 डिवीजन में, तो ये डिवीजन में 0.5 आया, चलो ऐसे लिख दो, दशमलव हटाया जीरो बढ़ाया, समझ गए ना। ऐसा काहे किया सर? अरे भैया ऐसे दो बार में जाता है, ऐसे समझ लो, मोटा मोटा काटो, नौ सत्ते तिरसठ और न छह को चौवन, छिहत्तर दूना आंसर, छह दूनी बारह, एक सौ बावन आंसर, ठोको लाइक। तो इन्हें ऐसे ही करना, कभी गलत नहीं होंगे। चलिए प्यारे दोस्तों, वेल मैनर पढ़िए, हर चीज सीखिए। रिकॉर्ड वीडियो है, एक बच्चा लिख रहा है, देखो कमेंट का रिप्लाई उतना ही दिया जाएगा जितना जरूरी है। मेंसुरेशन ऑलरेडी पढ़ा रखा है यूट्यूब में, बढ़िया से पढ़िए, ठीक है मेरे प्यारे दोस्त। अब एक बच्चा 124 ही आंसर दे रहा है, ठीक है। अरे भैया ऐसे गलती करियो और बाद में टीचर दोषी है, हाँ सीधी सी बात है, बाद में कहा टीचर दोषी है, why this Kolaveri, teacher teacher करो, का भाग गलत तो नहीं दे दिया। <laughs> नौ सत्ते तिरसठ, सात सात चौवन ही तो आएगा, छिहत्तर दूना एक सौ बावन। चलो याद रहे, कभी भी डिवीजन ऐसे दिख जाए हमेशा रिवर्स करके मल्टीप्लाई करो, सब डिवीजन सारे रिवर्स करो। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। फर्जी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 होगा ये, मासूम से दोस्तों इसको समझो। ये होल स्क्वायर होता है टू एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, और x बराबर तीन तो तीन दूना छह, y बराबर पांच तो ये पांच, छह पांच ग्यारह यानी एक सौ इक्कीस आंसर क्वेश्चन नंबर 20 का। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, ट्वेंटी वन, यदि दो संख्याओं के महत्तम समावर्त है यानी एचसीएफ और एलसीएम 8 और 160 है, उन संख्याओं का योग क्या होगा? मोटा मोटा 8 का मल्टीपल होगा, सीधी बात, क्योंकि एचसीएफ 8 है तो 8 का मल्टीपल ये नहीं होता, ये नहीं होता, अब अक्कड़ या बक्कड़ मुद्दा है, सीधी सी बात। अब या अस्सी या बहत्तर दोनों 8 के मल्टीपल हैं, तो देखो जो संख्या लेट की जाती है, मैं आपको बता दूं, अगर एचसीएफ 8 है तो पहली संख्या आपकी आठ एक्स होगी और दूसरी संख्या आठ वाई होगी। ये बात माइंड में जब लेट करने की बारी आए ऐसे तो फिर करो, पहली आठ एक्स हो गई, दूसरी आठ वाई हो गई, बराबर किसके, एलसीएम इंटू एचसीएफ, क्योंकि दोनों संख्या के साथ जब भी ऐसा हो तो ऐसे करना, एक संख्या के बाद हो तो फिर एक्स वाई करके निपटा लेना। इससे ये 20 बार में गया एक्स इंटू वाई। अब इसके ऐसे फैक्टर करो जिनका एचसीएफ 1 हो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ओनली 1 हो, तो पांच गुणा चार ही होता है या एक गुणा बीस होता है। पहले बोलो हाँ, या तो पांच गुणा चार या एक गुणा बीस, ठीक है, और कुछ भी नहीं हो सकता। अरे बोलो मेरे देवता हाँ। हमेशा याद रखना, ये देखो या तो ये होगा या एक गुणे बीस होगा, क्योंकि इनका एचसीएफ हमेशा 1 होना चाहिए। बात को समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? अरे बोलो हाँ। इसके दो आंसर बनेंगे। उन संख्याओं का योग ज्ञात करो। अगर हम योग करें, पहले तो हम 5 और 4 वाला लें तो आठ पांच चालीस, आठ चौक बत्तीस, आठ पांच चालीस, आठ चौक बत्तीस, तो 72 आंसर आएगा पहला। अगर हम ये वाला लें तो 8 और आठ गुणे बीस एक सौ साठ होता है, एक सौ अड़सठ, तो 168 तो ऑप्शन में है नहीं, तो फिर 72 वाला आंसर सही होगा। समझ गए? ये क्वेश्चन अच्छे होते हैं, ये पेयर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, रेखा युग्म या रेखीय युग्म निकालने के लिए आते हैं कि इसके कितने रेखीय युग्म होंगे, ऐसा पूछा जाता है। तो थ्योरी में जब आपने पढ़ा होगा तो ऐसे क्वेश्चन मिले होंगे। बोलो हाँ।
चलिए तो दोस्तों अच्छे से पढ़िए। बाकी प्रकाश मेरे भाई, एक बच्चा प्रकाश नाम है, बढ़िया से पढ़ो, किसी के कमेंट पे ध्यान ना दो, ठीक है मेरे भाई। देखो सब मोह माया है मेरे भाई, समझ गए ना, समझ गए। जब आप कोई काम अच्छा करोगे, सही दिशा में चलोगे, आपको गिराने वाले पचासों होंगे, यही सत्य है और इसको जान लेना। तो उसी वक्त समझ जाना आप काम सही कर रहे हो, पर कभी-कभी गलत भी होता है, समझ गए ना। मालूम चला तुम क्राइम कर रहे हो, घर वाले मना कर रहे करो, हाँ प्रकाश सर ने तो बोला था, ठीक है, इन जनरल बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो 24 है तो ये 22 नंबर होगा। प्या-, प्यार से पढ़िए, बाकी सब मोह माया है। क्वेश्चन कहता है पॉइंट जीरो टू एक्स बराबर पॉइंट फाइव वाई, ये हटाओ, ये हटाओ और ये जीरो, तो एक्स अपॉन वाई पचास बटा दो, ये समाज इसे पच्चीस बटा एक कहता है। पहले बोलो हाँ। अब हमसे करा प्रभु x माइनस वाई दोनों का अंतर 24, x प्लस वाई दोनों को जोड़ दो 26। ये प्रीवियस ईयर पेपर हैं जो हैं वही अब कराएंगे। बारह बटा तेरह is the right answer of this question, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 23 इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट कैसे, जब इस किताब को देखोगे, प्लेटफॉर्म वाली किताब में अगर ये क्वेश्चन देखोगे तो गलत सॉल्यूशन है उसमें, बस ये समझ लो। जो सॉल्यूशन हम बताएंगे वही सही है, ठीक है, क्योंकि हमने ओरिजिनल पेपर में इसका आंसर चेक किया। शायद प्लेटफॉर्म में 30% आंसर दिया वो गलत है, ओरिजिनल में 10% दिया है। समझना एक बार में समझ जाओगे। एक विक्रेता 600 में 300 आम खरीदता है, यानी 600 रुपए में 300 आम खरीदता है, कोई दिक्कत नहीं। उनमें से कुछ आम सड़ गए और फेंक दिए गए। उसने शेष बचे हुए आम को 3 रुपए प्रति आम की दर से बेचा और 210 का लाभ कमाया। इस लाइन को समझो, 210 का लाभ कमाया, ये लाइन ही आपको समझना। देखिए इसमें इतना ही क्वेश्चन सफिशिएंट है कि हमें कोई शब्द ऐड करने की जरूरत नहीं है इसमें। देखो, he sold the remaining mangoes at 3 rupee each and made a profit of 210. यहां कहीं मेंशन नहीं लिखा है कि रिमेनिंग मैंगो बेचने पर उसको 200 रुपए का लाभ हुआ, और वैसे भी उसको ओवरऑल दो सौ रुपए, दो सौ दस रुपए का लाभ होगा। आप खुद ही सोचो, मैं टमाटर वाला हूं, पहले मैं बात को समझा, चलो मैं आम वाला हूं, चलो अब टमाटर छोड़ो, महंगा भी है, कभी-कभी आम से महंगा टमाटर होता है। तो मैं आम वाला हूं, मेरे पास 300 आम है। अब कुछ आम क्या भाई, आदमी आता है अच्छा वाला छाटता है, तो छाटे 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 अंत में कुछ सड़े हो गए, तो उन आम को फिर हम क्या फेंक ही देंगे भाई। और शेष बचे आम को हमने 3 रुपया प्रति दर से बेचा, पर हमने ओवरऑल 210 रुपया कमाया। यानी पहले समझो, मेरा कॉस्ट प्राइस था 600 रुपया। पहले मैं बात को समझो, मैंने जो लाभ कमाया है वो 210 रुपया कमाया है। ये मेरा एसपी हो गया कितना, 810 रुपया। और ये 810 रुपया हुआ, ये तब हुआ जब हमने 3 रुपया प्रति आम बेचा है। कितना रुपए? 3 रुपया प्रति दर के दर से, क्योंकि शेष आम को बेचा है। तो 810 कितने आम को बेचा है पहले तो ये देख लो, 3 से भाग दोगे तो हमने 270 आम को बेचा, 270 आम को बेचा तब मैंने 810 कमाया। और मेरे पास कितने आम थे? 300 आम थे। 300 से 270 यानी 30 आम बेकार हो गए। आउट ऑफ 300 में से गुणा 100, 10% is the right answer of this question. तो यहां पर कोई शब्द को जोड़ने की भी कोई जरूरत नहीं है। प्लेटफॉर्म की किताब में 30% आंसर दे दिया है, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों, प्यारे दोस्तों, तो प्लेटफॉर्म की किताब में शायद दस परसेंट, ए, तीस परसेंट आंसर दे दिया। देखो प्लेटफॉर्म की एक ऐसी किताब है, देखो हम वो नहीं करना चाहते, नाम किसी पब्लिकेशन का प्रचार कर रहे हैं, मेरी बात को समझना। प्लेटफॉर्म की किताबों में नाम मात्र की एरर होती है, मतलब बिल्कुल नाम मात्र की एरर होती है। कभी कभार एक आध क्वेश्चन में एरर हो ही जाती भाई, जल्दी जल्दी किताबें छपती हैं, नो डाउट, वरना अभी तक जितने भी सेट कराए नाम मात्र की एरर होती है। नाम मात्र की क्या, हर 5 सेट में एक आध एरर निकला है, समझ गए, वो हो जाता है, इंसान है वो भी। तो इसका आंसर क्या आएगा, 10%। बाकी मोह माया है, हमेशा अच्छाइयां देखो। कोई आपका 100 भला कर रहा हो और एक खराब, मतलब 90 अच्छा काम कर रहा हो, 10 खराब, तो फिर उसको खराब में काउंट ना करो, उसे अच्छे में काउंट करो। मजदूर ए मजदूर बी से तिगुना कार्य कुशल, एफिशिएंसी ए अपॉन बी। मजदूर ए मजदूर बी से तिगुना कार्य कुशल है, यानी ए की क्षमता 3 और ए की बी की 1। Uh, worker A is thrice as efficient as worker B, right? कहता है वे दोनों एक साथ मिलकर एक काम को 18 दिन में पूरा करते हैं, यानी दोनों मिलकर उस काम को 18 दिन में करते हैं अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन।
भैया 18 दिन में, तो 18 दिन में करते हैं तो एक दिन में कितना लड्डू बनाते हैं? एक दिन में 4, तो 18 दिन में 72, यानी टोटल वर्क हो गया एक तरीके से 72। कहता है प्रभु ए अकेले उस कार को कितने दिन में करेगा? अब लड्डू हैं 72, बारी है किसकी? एक ही, किसकी? एक ही बारी। तो ए कहता मैं तो एक दिन में 3 लड्डू बनाता हूं, भाग दे दो 24, 24 इज द राइट आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर 24 आएगा। चलिए, अच्छा जीएस की बुक में होगा ना मैम, प्रीति पांडे मैम जो आप बोल रही हैं वो जीएस की बुक में, मैं मैथ की बात कर रहा हूं, ठीक है, ठीक है। अब देखो जीएस, अब ना मैं जीएस का टीचर हूं तो मैं कैसे बताऊं, मैं मैथ की बात कर रहा हूं, उस पर हम चर्चा कर सकते हैं। 25 नंबर क्वेश्चन, अब जो पढ़ाएंगे उस पर चर्चा करेंगे ना। कहता है कि प्रभु इनमें से कौन सी 9.2 और 10.5 के बीच आने वाली परमेय, देखिए ये सारी परमेय संख्याएं, अपरमेय तो है ही नहीं, अपरमेय तब होती जब रूट वूट लगा होता तब अपरमेय होती, तो है तो ये सारी परमेय संख्या जो चारों की चारों। एक चीज देखो, जैसे 9.08, 9.20, मतलब 9 रुपया 20 पैसा 9 रुपया 8 पैसे से बड़ा होता है तो ये नहीं होगा। ये 10 रुपया 50 पैसा होता है, ये 10 रुपया 67, समझ गए, 6.7, तो ये ज्यादा बड़ा हो जाएगा। 9 रुपया 15 पैसा, ये 9 रुपया 20 पैसा, तो ये भी गलत। तो आंसर 9 रुपए 55 पैसा ये आएगा, 9.55 आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। 25 के बाद 26, ये बच्चा बच्चा जानता है कि 4 जीबी की वैल्यू होती है। ओ हो सर 4 जीबी, हाँ मेरे देवता, 4 जीबी बराबर 4096 एमबी और जो कि 64 का स्क्वायर होता है। सर ये सब अरे पेपर में बहुत पूछे गए हैं ये क्वेश्चन, चाहो तो लिख लो। एक जीबी बराबर दो की पावर 10, दो की पावर 10 एमबी होता है भैया, समझ गए ना। और 2 की पावर 10 क्या होता है, 1024 होता है, ये भी याद रखना। हाँ समझ गए, गड़बड़ हो जाएगा। तो 4096 का वर्गमूल ज्ञात कीजिए तो 64 का ही होगा, मुद्दा खत्म। बाकी बहुत टेक्निक पढ़ाई हुई है हमने वर्गमूल निकालने की, उनको देखिए यूथ की किताब पे, सीधी सी बात है। चलिए, कहता है यदि पांच, uh, if the mean of 5 observation of this one is 20, then the mean of first two observation. एक चीज देखो, the difference of this 1 1 का गैप दिख रहा है, पहले बोलो हाँ कि सर 1 1 का डिफरेंस है, यानी, यानी 1 1 का डिफरेंस है तो आप लिख दो।
Number of terms how many, तो 5 नंबर ऑफ टर्म्स है, 5 नंबर ऑफ टर्म्स है। तो इसका जो एवरेज होगा भाई, गैप 1 1 का है, यानी इसका एवरेज ये होगा, क्योंकि सीरीज आर इन एपी में, समांतर श्रेणी में, बोलो हाँ। और ये x minus two is equal to twenty, that means x is equal to 22। हमसे कह रहा भैया the mean of first two observation, ई बाईस हुईगा, ई इक्कीस हुईगा, इनका माध्य चाहिए 21.5, ठोको ठोको लाइक 21.5 is the right answer of this question. भर भर के कराया है, भर भर के, बोलो बोलो, टेल टेल। चले फिर से क्वेश्चन आ गया जिसपे अभी थोड़ी देर पहले हमने प्रचंड ज्ञान दिया हुआ था। याद रहे, जब कोई रेलगाड़ी किसी मैन पोल फ्लैग ट्री को क्रॉस करती है तो सिर्फ अपनी ही लेंथ को क्रॉस करती है। सेम पैटर्न पे आज ये दूसरा क्वेश्चन है, लॉजिक तैयार करना जो बता रहे हैं। कहता है 70 के एम पी एच की चाल से चल रही एक रेलगाड़ी उसकी विपरीत दिशा में चल रहे एक मोटर सवार को 2 सेकंड में पार करती है। एक चीज समझना, तो जो डिस्टेंस कवर हो रही है वो ट्रेन की लेंथ ही होती है और ये स्पीड इनटू टाइम होगी। समय 2 सेकंड का है, ये 70 है और विपरीत दिशा में, अच्छा अब एक चीज समझो, दोनों की स्पीड क्या होगी, ऐड होगी। 70 के एम पी एच की चाल से चल रही एक रेलगाड़ी उसकी विपरीत दिशा में चल रही एक मोटर सवार को 2 सेकंड में पार करती है, तो विपरीत दिशा में यानी लेंथ जुड़ेगी, ए स्पीड जुड़ेगी 70 प्लस एक्स, और ये क्रॉस ट्रेन की लेंथ कर रहा है। फिर कह रहा है यदि मोटर सवार रेलगाड़ी की समान दिशा में चल रहा है, अगर सेम डायरेक्शन में चल रहा है तो 5 सेकंड में, तो 5 सेकंड में, अब सेम डायरेक्शन में तो स्पीड का अंतर आएगा यानी 70 माइनस एक्स आएगा। और दोनों केस में ट्रेन की लेंथ ही क्रॉस होगी, यानी दोनों केस में डिस्टेंस बराबर होगी। बस इसको सॉल्व कर लो मेरे भाई, और क्या, जो एक्स आएगा वही आंसर, मुद्दा खत्म। ये 140 हुआ, ये 300, ए, कितना, साढ़े तीन सौ, सात पंद्रह पैंतीस चौदह, दो सौ दस आया। ये, ये टू एक्स हुआ, ये माइनस का फाइव एक्स, तो 210 इधर लिखो, ठीक है, पांच दो सात एक्स इधर आया, एक्स बराबर 30, यानी उस मोटर सव-, सवार की जो स्पीड थी वो 30 के एम पी एस थी, 30 किलोमीटर प्रति घंटा। बोलो हाँ। और ये क्वेश्चन नंबर कौन सा था, अच्छा इसमें भी नहीं लिखा, इसमें भी नहीं लिखा, अच्छा 25 के बाद ये 26, ये 27, ये 28। बोलो मगर प्यार से। तो आशा है ये क्वेश्चन आप सबको क्लियर हो गया होगा। चले, एक बच्चा कह रहा सर आपकी टोपी बहुत अच्छी है, धन्यवाद। ठीक है, चलो एक ने तो अच्छा कहा, खुशी मिली मुझे, और क्या खुशी मिली, खुशी। कहता है triple seven triple seven triple seven triple seven, तो ये 4 टाइम्स आ गया, साइड में इनको ऐड कर लो, 4 का इंटू करके, समझ गए। उसके बाद आप गौर से देखिए one by five plus two by five, three by five और फोर बाई फाइव। सात चौक अट्ठाईस दो हासिल, सात चौक अट्ठाईस दो तीस, तीन हासिल, अट्ठाईस इकतीस, और इसका 4 3 7 8 9 10, 5 से भाग दोगे 2 आएगा, यानी 3110 is the right answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर 3110 आएगा। ये ट्रेडिशनल क्वेश्चन है, ये सब आता है बच्चों को, ठीक है, समझ गए। सॉल्व करने का टाइम दिया तो है, आप हमसे तेज कीजिए और क्या। अब आ गए डीआई। प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 29 के बाद अब हम लोग पढ़ेंगे डीआई के 4 क्वेश्चन, अजीब और गरीब। यहां बाइलिंगुअल लिख रहा होगा, यहां देख रहे हो ये कटिंग दो दो बार आ गई, तो ओरिजिनल कटिंग ये है, ओरिजिनल पेपर से काट कर हमने चिपकाई है, बाकी तो आप समझ रहे हो, ठीक है। किताबों में ऐसा कुछ छपा हुआ है, वो भी अलग ढंग से। तो जितना कलरफुल आएगा कभी भी डीआई तो समझ जाना Prakash sir ने ओरिजिनल डायग्राम से खेला गया। कहता है हमसे, ये सब पढ़ लेना, कहता है क्या, ग्राफ 2015 और 2018 में एक प्रिंटिंग कंपनी द्वारा बेची गई 5 विषय, भौतिक यानी फिजिक्स, रसायन यानी केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, इंग्लिश के पाठ्य पुस्तकों की कुल संख्या हजारों में, ग्राफ के आधार पर नीचे दिए गए। यहां लिखा भी है physics, chemistry, biology, mathematics and English. फिर कहता है 2015 बेची गई गणित की पुस्तकों की संख्या 2015, देख रहे हैं नीला कलर, आपको नहीं दिख रहा होगा नीला कलर, पर यह है, ठीक है। अब हरा दिख रहा हो तो बात अलग है, हमें तो नीला दिख रहा है। तो ये गणित का कितना है 34, ना दिख रहा हो तो यहां कहीं 34 लिखा है, ठीक है, दिख ही रहा होगा। 2015 में गणित में 34 और 2016 में बेची गई अंग्रेजी की पुस्तकों के कितने प्रतिशत के बराबर है 2016।
ग्रे कलर में अंग्रेजी 20 हुए तो कितने के बराबर? देखो जो ये 34 है ना वो आउट ऑफ 20 के पूछ रहा है, तो गुणा 100 कर लो। और 20 से ये 5 बार गया, 34 पंजा 170, तो इसका आंसर 170% आएगा। ठोको लाइक बोलो हाँ। तो डीआई जितनी भी आती हैं आज की डेट में, किसमें, रेलवे के एग्जाम में बहुत आसान आती है, बोलो मगर प्यार से, ठीक है। तो ये हो गया। कैसा, कैसा लग रहा है? ये ओरिजिनल डायग्राम पेपर से कटिंग किया हुआ, दुनिया भर के वाटरमार्क हटाए हुए। हाँ, आजकल क्या होता है, वाटरमार्क तुरंत लगा देता आदमी, इतना प्यारा लग रहा है। कहता है हमसे निम्नलिखित बार ग्राफ 5 विषयों के दौरान एक ऑटोमोबाइल कंपनी 3 शाखा एबीसी द्वारा दिए गए ऑटोमोबाइल के उत्पादन को दर्शाता है। ग्राफ के आधार पर नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। कहता है प्रभु 2012 से 15 के दौरान शाखा बी द्वारा किए गए ऑटोमोबाइल के उत्पादन में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? शाखा बी यानी ये, और देखो 2012, 12 से 15, तो 2012 में ये कलर कौन सा है, ऑरेंज कलर बोल दो, भगवा कलर, ऑरेंज कलर, सब बात बराबर। और 15, तो भैया कितने का अंतर आ रहा है, क्योंकि हमसे कह रहा है उत्पादन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, 30 से 45 अंतर 15, और किस पे देखेंगे 30 पर और गुणा 100, खेला हो गया, 50% की वृद्धि हुई। 50% इज द राइट आंसर। ठोको ठोको लाइक, अरे ठोको, 50% इज द राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ेंगे। कहता है निम्नलिखित तालिका में 5 वर्षों के दौरान भारत के, भारत के 5 अलग-अलग राज्यों में एसएससी, तो आप ये समझ सकते हो है ये रेलवे का क्वेश्चन, पहले मेरी बात को समझना, ये सेम क्वेश्चन एसएससी में आया हुआ है। यहां इनको रेलवे लिखना था और कंपनी टीसीएस पेपर ले रही है, सेम ही क्वेश्चन एसएससी वाला इसमें चिपका दिया, लियो। समझ गए, वरना आप समझ रहे हो यहाँ रेलवे लिखना था तो टीसीएस एसएससी का एग्जाम कराती है, इसने चिपका दिया। शामिल होने वाले छात्रों की संख्या को दर्शाया गया, तालिका के आधार पर नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दे। समझ गए। कहता है 2013 और 2014 में कुल मिलाकर यूपी में से इस परीक्षा को शामिल हुए छात्रों की कुल संख्या, तो 2013 और 14 यूपी 2013 और 14, तो 850 लोग हो गए यूपी में संख्या। इसी अवधि में एमपी में, मध्य प्रदेश में अवधि वही है, इन दोनों को जोड़ो 280 और 240 520 हो गया। क्या कहता है प्रभु अनुपात बताओ, ये हो जाएगा फर्जी क्वेश्चन। पिचासी और बावन इज द राइट आंसर, क्योंकि अब ये कटना नहीं है, तेरह चौको बावन, चार से ही जाएगा नहीं, ना तेरह जाता है, ठीक है। चलिए यही आंसर है। और अंतिम क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन, जी हाँ, ये भी डायग्राम ओरिजिनल किताब से चिपकाया गया है। एक्चुअली में क्या हुआ, हमने ओरिजिनल से क्यों चिपकाया ये कोई नहीं पूछेगा। एक्चुअल में हमें किताब में समझ में कम आ रहा था, ओरिजिनल में बिल्कुल क्लियर आ रहा है कि ये चीज 25 है, देख रहे हैं, ये चीज 25 है, ये चीज 30 है, आप देख रहे हैं, देख रहे हैं, ये चीज 30 और 25 के बीच में ये चीज, समझ गए, ऐसे करके। बाकी देखेंगे जैसा कुदरत की माया होगी बताया जाएगा, सीधी सी बात है। तो इस क्वेश्चन को अब क्या सीखा जाएगा, सीखा जाएगा। और हो सकता है लाइनें ऊपर तक जा रही हूं, अभी देख लेंगे। कहता है उपरोक्त ग्राफ के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। पहला कहता है सभी विषयों में से रसायन विज्ञान पुस्तकों की बिक्री में अधिकतम वृद्धि देखी गई। रसायन विज्ञान पुस्तकों में वृद्धि देखी गई। डायग्राम में तो कहीं रसायन विज्ञान नहीं दिख रहा। टाइप्स ऑफ कोर्स है मेरे भाई, कोई और भी डायग्राम है क्या इसमें? दोस्तों थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा, इसके लिए मुझे किताब ढूंढ के देखना पड़ेगा। आप सर कह दो, कह दो सर कैसे किताब का उठा रहे हो, अब बताओ हम कैसे बता दें कौन सा रसायन विज्ञान है, या तो इसका कुछ डेटा मिस हो गया यहां पर, ठीक है, हम कैसे बता दें। हाँ ऐसा भले कह सकते हैं कि physics, chemistry, biology, math, English, यानी इसका कुछ डेटा मिस है, ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इंग्लिश, हो सकता है कुछ गायब हुआ हो।
हम्म हम्म बिल्कुल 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 बिल्कुल, ये डेटा है, ठीक है, तो इसके ऑप्शन ही बड़े हैं। लो लो डेटा पढ़ लो पहले, फिर इसको हटा देंगे, ठीक है। वही मैं सोचूं मैं कैसे पेन चला दूं भाई। कहता है निम्नलिखित बार ग्राफ में 2015 और 2016 में एक प्रिंटिंग कंपनी द्वारा बेची गई पाँच विषय भौतिक, रसायन, जीव विज्ञान, गणित, अंग्रेजी ई की पाठ्य पुस्तकों की कुल संख्या हजारों को दर्शाता है। ग्राफ के आधार पर नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। ठीक है, अब नीचे दिए गए प्रश्न का हमें ग्राफ के आधार पर उत्तर देना है। समझ गए मेरे भाई? रुक जाओ, अभी अभी और खेला है, इसका डायग्राम भी चेंज करें। डायग्राम ये वाला उठाएँ, ये डायग्राम आपको दिख रहा है ना सही से? दिखेगा, सब दिखेगा, थोड़ा सा पेशेंस रखना। ओरिजिनल वाला हटाएँ, ये वाला लगाएँ, तभी अब देख लो कितना खेला होता है अंदर, तुम्हें नहीं समझ में आएगा, इसमें एडिटिंग की गई है। <laughs> ये लगाएँ, क्वेश्चन भी लगा दे। चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा पेशेंस रखना है, अंतिम क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा उन्नीस बीस दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं। तो पहला कहता है स्टेटमेंट कि सभी विषय में से रसायन विज्ञान पुस्तकों की बिक्री में अधिकतम वृद्धि देखी गई। रसायन विज्ञान में अधिकतम सभी विषय में, ये केमिस्ट्री है, कोई वर्ष तो लिखा नहीं है, तो देखा जाए अधिकतम तो है, पर 2016 में सबसे अधिकतम है। पर देखा जाए 2015 में हम अगर देखें, नहीं अधिकतम बिल्कुल अधिकतम है, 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 है। इसमें हमसे कह रहा है कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, तो पहला राइट है, कहता है सभी विषय में से रसायन विज्ञान पुस्तकों की बिक्री में अधिकतम वृद्धि देखी गई। मासूम से दोस्तों बिल्कुल, इन दोनों को जोड़ोगे, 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 तो अधिकतम हमारा केमिस्ट्री में ही आएगा, क्योंकि इसका पिलर ये वाला तो बहुत ही आगे है, ये थोड़ा कम है तो ये सबका मेंटेन कर लेगा। समझ गए कि नहीं? इसलिए अगर आपको हल्का सा कंफ्यूजन हो केमिस्ट्री और मैथ में तो आप चाहो तो लिख कर कर लो। ये सत्ताईस पॉइंट पांच हो जाएगा ग्राफ के हिसाब से, और ये हो जाएगा बयालीस पॉइंट पांच। इसको हाँ अगर कंफ्यूजन में लग रहे हो, ये पैंतीस हो जाएगा और ये पैंतीस, सैंतीस पॉइंट पांच, दोनों को जोड़ लो, पैंतीस दूना सत्तर, बहत्तर दशमलव पांच, क्योंकि इन्हीं में से कुछ डाउट होगा बच्चों को और कुछ नहीं। चार दो छह, ये बहत्तर पॉइंट चार, चार दो छह, चार दो छह, तो सत्तर आएगा मेरे भाई, वो वाला तो ज्यादा हो जाएगा, मैथ वाला, मैथ वाला ज्यादा हो जाएगा। उपयुक्त ग्राफ के संबंध में निम्नलिखित कौन सा कथन सही नहीं है? तो ऐसे तो पहला नहीं होगा। चलो भाई देखो, एक आंसर तो इसमें पहला नहीं होगा, पहले मेरी बात को समझना, किताब में आंसर कुछ और दिया गया। दूसरे में पढ़ते हैं, कहता है 2015 की तुलना में 2016 के दौरान भौतिक, रसायन और गणित पुस्तकों की बिक्री अपेक्षाकृत अधिक थी। 2015 की तुलना में 2016 के दौरान भौतिक, रसायन और गणित की पुस्तकें, भौतिक, रसायन और गणित 2015 की तुलना में अधिक थी। तो सीधी सी बात है, अधिक है, अधिक है और अधिक है, यानी ये स्टेटमेंट ट्रू है, ये स्टेटमेंट ट्रू है। पहले मेरी बात को समझो, ठीक है, ये स्टेटमेंट ट्रू है। आगे वाले पढ़ते हैं, 2015 और 2000, और ये तो अभी फॉल्स लग रहा है, किताब में शायद इसको फॉल्स ना दिया गया हो, देखेंगे अभी, ठीक है। 2015 और 2016 के दौरान हुई जीव विज्ञान पुस्तकों की कुल बिक्री, 2015 और 16 में जीव विज्ञान की हुई कुल बिक्री इसी अवधि के दौरान अंग्रेजी पुस्तकों की कुल बिक्री से कम है।
जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी और अंग्रेजी ये कम बोल रहा है, मतलब तो कम तो ये है, कम तो ये है और ये ज्यादा है। आप खुद ही देखो, दोनों के बारह देख लो, ये देख लो, बारह देख लो, तो जोड़ने से अच्छा बारह से समझ में आ रहा है। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है। अब ये दो स्टेटमेंट मेरी नजर में फॉल्स हो गए। कहता है 2016 की तुलना में 2015 के दौरान जीव विज्ञान और अंग्रेजी की पुस्तकों की बिक्री अपेक्षाकृत अधिक थी। 2016 की तुलना में 2015 के दौरान जीव विज्ञान और अंग्रेजी की पुस्तकों की बिक्री अपेक्षाकृत अधिक थी। बायोलॉजी और इंग्लिश 2016 की तुलना में 2015 में अधिक थी, तो बिल्कुल सही, 2015 में अधिक, 2015 में अधिक, यानी ये स्टेटमेंट भी ट्रू हो गया। बच्चा आप खुद बताओ, यह पहला और सी वाला, किताब में शायद सी आंसर दिया है, ठीक है। तो सभी विषय में से रसायन विज्ञान पुस्तकों की बिक्री में अधिकतम वृद्धि देखी गई। तो हम ऑन एन ऑब्जर्वेशन देखें तो 2016 में वृद्धि ज्यादा देखी गई। अगर हम वैसे जोड़ें, भाई देखो सबसे ज्यादा वृद्धि फिर 2016 में देखी गई है, 2016 में देखी गई। अगर हम जोड़ें तो ये 27.5 होता है और ये 42.5, अगर हम जोड़ें तो 4 2 6, ये तो ये 70 आ रहा है मेरे भाई। और अगर मैं आगे इन दोनों को देखें कि अगर थोड़ा सा 35 और ये पैंतीस पॉइंट सैंतीस पॉइंट फाइव, तो ये ज्यादा हो रहा है। तो वैसे अगर हम देखें केमिस्ट्री को तो फिर हम इसी को आंसर बोलेंगे सी वाले को। भाई हो सकता है 2016 लिखा हो, ठीक है, तो इसका स्टेटमेंट आंसर हम सी घोषित कर दे रहे हैं, अन्यथा दिक्कत है। किताब देखें। अब कहते हो सर एक क्वेश्चन में इतना टाइम क्यों लगाया? भैया ये अंतिम क्वेश्चन है, प्यार से नहीं समझाएँगे तो क्या हवन करके समझाएँगे। हाँ ठीक है, हमें इसमें फॉल्स स्टेटमेंट निकालना था, तो किताब में ऑप्शन नंबर सी वाले को ही बोला गया, बाकी इसको आप देख लीजिएगा मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। समझ गए कि नहीं समझ गए? बोलो हाँ। हम आपको वेल मैनर समझाने की कोशिश करते हैं। बता देते हैं मेरे भाई, इसका स्टेटमेंट नंबर ए इसलिए ट्रू है, बात को समझो, इसलिए ट्रू हो जाएगा, अधिकतम वृद्धि देखी गई, तो यहाँ से यहाँ तक की अधिकतम वृद्धि देखी जा रही है और ये कम है, तो अधिकतम ये है, इसलिए आंसर पहला वाला भी ट्रू होगा, तो इसका आंसर तीसरा ही होगा, ये बिल्कुल क्लियर है।
कंफ्यूजन था तो क्लियर बता दिया आपको, वो हो जाता है कभी कभार, आप समझ रहे हो। ये क्वेश्चन हम लाइव करते हैं, समझ गए। अभी के लिए इतना ही, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हर चीज को सीख।